हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम आपकी वार्षिक परीक्षा में दिए जाने वाले कार्यपत्रक को हल करेंगे। बच्चों, इसके अंक आपके रिजल्ट में जोड़े जाएंगे, तो इसलिए आप इसे अच्छे से हल करें। कक्षा चार गणित कार्यपत्रक एक, सत्र 2021-22। प्रश्न एक, घड़ी को देखो और घड़ी में नीचे दिए गए समय में से सही समय पर गोला लगाएं। तो बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं घड़ी दी गई है, उसमें समय दर्शाया गया है और समय दो विकल्पों में दिया गया है। आपको सही विकल्प पर गोला लगाना है। आप देख सकते हैं पहली घड़ी में कितना समय हुआ है, तो यहाँ विकल्प दिए गए हैं तीन बजे हैं या बारह बजे हैं। तो सही विकल्प है तीन बजे। तो तीन बजे पर हम गोला लगाएंगे। दूसरे चित्र में घड़ी में कितने बजे हैं, सही विकल्प है छः बजे हैं। तो यहाँ छः बजे पर गोला लगाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, दोनों समूहों में गेंदों की संख्या समान है, सही या गलत बताएं। तो आपको यहाँ देख सकते हैं तालिका दी गई है, क और ख दो समूह दिए गए हैं और पूछा गया है कि क्या दोनों समूहों में गेंदों की संख्या समान है, आपको सही या गलत बताना है। पहले में आप देख सकते हैं क में दो गेंद हैं और ख में तीन, तो दोनों समूहों में गेंदों की संख्या समान नहीं है, तो यहाँ गलत लिखेंगे। ख दूसरे में क में तीन गेंद और ख में तीन गेंद, तो दोनों समूहों में गेंदों की संख्या समान है, तो यहाँ सही लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, दी गई संख्याओं को आरोही क्रम में लिखकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको दी गई संख्याओं को आरोही क्रम में लिखना है, अर्थात बढ़ते क्रम में। जब हम संख्याओं को बढ़ते क्रम में लिखते हैं तो सबसे पहले छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या और फिर सबसे बड़ी संख्या आती है। अब यहाँ हमें ट्रेन के इंजन की तरफ से संख्या को लिखना शुरू करना है। तो सबसे पहले छोटी संख्या कौन सी आएगी, दो, फिर उससे बड़ी संख्या तीन है, उसके बाद उससे बड़ी संख्या पाँच है और सबसे बड़ी संख्या नौ है। तो यहाँ हमने इन संख्याओं को इंजन की तरफ से लिखना स्टार्ट किया है, तो इस प्रकार ये संख्या लिखी जाएंगी। ख में आप देख सकते हैं एक, पाँच, तीन, सात संख्याएं दी गई हैं, इन्हें भी इंजन की तरफ से आरोही क्रम में लिखेंगे। तो सबसे पहली संख्या आएगी एक, फिर तीन, उसके बाद पाँच और उसके बाद सात। तो यहाँ इंजन की तरफ से हमने लिखना शुरू किया, तो आरोही क्रम में संख्याएं इस प्रकार लिखी जाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न चार, पैंतीस बच्चों में से पाँच पाँच बच्चों के समूह बनाते हैं तो कुल कितने समूह होंगे? तो यहाँ पर कहा गया है कि पैंतीस बच्चों में से पाँच पाँच बच्चों के समूह बनाते हैं तो कुल कितने समूह बनेंगे? तो इसके लिए हम पैंतीस को पाँच से भाग देंगे तो उत्तर प्राप्त होगा सात। तो यहाँ हम लिखेंगे पैंतीस बच्चों में से पाँच पाँच बच्चों के कुल सात समूह बनेंगे। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.